Hello everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में जो मैं रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट रेसिपी है। इसका नाम है पाटी शाप्टा और ये बहुत ही ज़्यादा लाइट स्वीट डेजर्ट है। तो आज के वीडियो में मैं इसका रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए बनाते हैं पाटी शाप्टा। तो यहाँ पे हम लेंगे एक बाउल के करीब फ्रेश नारियल यानी कि कोकोनट, और उसे मिक्सी में डाल के हम ग्राइंड कर लेंगे। इसके बाद हम इसका फीलिंग बनाएंगे। तो उसके लिए हम पैन में आधे cup के करीब दूध लेंगे और उसे हल्का बॉयल आने तक बॉयल करके उसके बाद जो हमारा ग्रेटेड कोकोनट है वो हम इसमें डाल के और इसे कुक करेंगे। फ्रेश कोकोनट के अंदर में हम ज़्यादा मिल्क ऐड नहीं करेंगे, बस हाफ cup के करीब मिल्क ऐड करेंगे और इसे कुक करेंगे। और इसमें आप फ्रेश नारियल ही यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। डेसिकेटेड जो कोकोनट होता है वो यूज़ नहीं करिएगा, क्योंकि फ्रेश नारियल और उसमें बहुत डिफरेंस होता है, टेस्ट में आपको बहुत डिफरेंस लगेगा, इसीलिए। इसके बाद यहाँ पे ये गुड़ का पानी है। पानी के अंदर में गुड़ को अच्छे से मेल्ट कर लिया है, डिज़ोल्व कर लिया है और वही पानी हम इसके अंदर में डाल देंगे। वन फोर्थ के cup के करीब हमें इसमें गुड़ डालना है, गुड़ का पानी। और उसके बाद इसे मीडियम लो फ्लेम पे हमें अच्छे से भुनना है, जब तक कि इसमें एक अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाता है तब तक हमें इसे कुक करना है। और इसके बाद हम यहाँ इसका बैटर बनाएंगे। तो उसके लिए हम इसमें डालेंगे sauf और elaichi, इसे हम कोसली कूट लेंगे। इसके बाद में मैं यहाँ पे मैं Maida इस्तेमाल कर रही हूँ, और वैसे चावल का आटा यूज़ होता है पर मैं Maida से बना रही हूँ। ये भी उतना ही अच्छा बनता है जितना कि चावल का आटा का। तो यहाँ पे मैंने आधे cup के करीब दूध लिया है और आधे ही cup के करीब गुड़ का पानी लिया है जो मैंने बनाया था। और उसके बाद ये अच्छा सा एक बैटर हम तैयार कर लेंगे। उसके बाद पैन में हम डालेंगे ज़रा सा घी, बिल्कुल इसे हल्का एक चिकनापन देने के लिए। और उसके बाद हम ये बैटर इसमें फैला देंगे।
बिल्कुल पतला हमें इसका पीठा बनाना है, बिल्कुल एक crepe की तरह जो स्वीट crepe होता है उसकी तरह हमें बनाना है, मोटा बिल्कुल भी नहीं करना। उसके बाद हम इसके बीच में फिलिंग भरेंगे और ये हमारा बन के बिल्कुल तैयार है और कितना खूबसूरत लग रहा है इसका कलर और खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी है।
तो patishapta
ट्रस्ट मी, आप इसे एक बार घर में ज़रूर बनाइएगा, बहुत आसान है। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। मिलेंगे फिर एक अच्छे से मीठे रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।